Hello guys, welcome to ATOMIC STUDY. आज हम Isro के Technician-B पोस्ट का question paper सॉल्व करेंगे जो कि electronics trade का है और ये हेल्ड हुआ था 28/8/2016 को। इससे पहले भी हमने इसका फर्स्ट पार्ट कंप्लीट कर लिया है, तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप उसे जाकर फर्स्ट पार्ट को चेक कर सकते हैं। ये इसका सेकंड पार्ट है, तो हम इसमें ट्वेंटी फर्स्ट से question paper स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन चलिए देखते हैं। इसमें पूछा है ट्वेंटी फर्स्ट में, इक्कीसवें में कि the average DC voltage of a half wave rectifier circuit is यहाँ पे dash of value of peak input voltage. अगर पीक इनपुट वोल्टेज मान लीजिए वी है तो उसका जो है एवरेज डीसी पावर क्या होगा, तो ये होगा thirty one point eight percent of, of its input voltage. तो इनपुट वोल्टेज का ये इकतीस दशमलव आठ परसेंट होता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा ट्वेंटी फर्स्ट का, ये हो जाएगा आपका बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें पूछा है कि the turn off the S C R, to turn off S C R, S C R को अगर बंद कर दें, which of the following is done, क्या होगा इनमें से। तो अगर एस सी आर को हम बंद कर देते हैं, टर्न ऑफ कर देते हैं, तो एनोड वोल्टेज जीरो हो जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि इसमें पूछा है कि for a signal shown which of the following represent the inverted wave form. इसमें से कौन सा है जो इन्वर्टेड वेव फॉर्म को रिप्रेजेंट करता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री का ये हो जाएगा आपका सी। ये जो है इन्वर्टेड वेव फॉर्म को रिप्रेजेंट कर रहा है। ओके, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगले में पूछा है कि if the gas is a fixed volume container is heated the resultant pressure of on the gas. पूछ रहा है कि अगर एक कंटेनर है, कंटेनर में जो है हमने इसमें लिक्विड रखा हुआ है, भरा हुआ है, अगर हम इसको हीट देते हैं और इसको ऊपर से यहाँ पे बंद कर देंगे, राइट, अगर हीट करेंगे तो इसके गैस पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, क्या गैस इंक्रीज होगा, प्रेशर, प्रेशर ऑन गैस, तो प्रेशर पूछ रहा है, तो क्या प्रेशर इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा। तो एक लॉ है उसमें पूछ बताता है कि टेम्परेचर जो है हमारा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है प्रेशर के, यानी कि टेम्परेचर बढ़ाएँगे तो प्रेशर बढ़ेगा। क्यों? क्योंकि नंबर ऑफ जो, जो मॉलिक्यूल्स के जो गैसेस होते हैं, नंबर ऑफ गैसेस, इनको हीट मिलेगी और हीट मिलेगी तो इनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी। काइनेटिक एनर्जी बढ़ने से इसमें कोलिजन पावर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगी और ये प्रेशर डालेंगे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, क्वेश्चन पूछा है कि अगर गैस को फिक्स रखें और हीट करें, गर्म करें, तो उसका प्रेशर जो है हमारा बढ़ जाएगा। तो इसका राइट आंसर है आपका बी।
अगला क्वेश्चन पूछा है कि the surface area of cube with side A, एक क्यूब है, क्यूब का मतलब क्या होता है कि लंबाई चौड़ाई ऊंचाई बराबर होती है। तो पूछ रहा है कि उसका सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, तो ये होता है आपका सिक्स ए स्क्वायर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन देखते हैं। इसमें पूछा है कि which of the following is classified as battery rating. इसमें से किसको जो है बैटरी रेटिंग के लिए स्पेसिफाई किया जाता है। तो बैटरी रेटिंग जो होती है उसमें हम क्या यूज़ करते हैं, उसमें हमारा इंटरनल रेजिस्टेंस इंक्लूड होता है, वोल्टेज और एम्पियर और आवर, ये सब इंक्लूड होता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी सिक्स का ये हो जाएगा आपका सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The purpose of the oscilloscope is to provide the user with graphical representation. ये पूछ रहा है कि जो ऑसिलेश जो हमारा एस ऑसिलेश ऑसिलोस्कोप है उसका पर्पस क्या होता है, अगर हम उसे ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन के लिए उसके उसको किस लिए यूज़ करते हैं, तो ये हम यूज़ करते हैं वोल्टेज वर्सेस टाइम का इसमें ग्राफ यूज़ करते हैं। ये यहाँ पे ये वोल्टेज हो जाता है, सॉरी यहाँ पे ये वोल्टेज होता है, ये टाइम हो जाता है। तो ग्राफ पे वोल्टेज और टाइम को रिप्रेजेंट करता है कि टाइम के साथ वोल्टेज में क्या वेरिएशन आ रहा है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन का ये हो जाएगा हमारा ए। नेक्स्ट जो है आपका क्वेश्चन ट्वेंटी एट का, उसमें पूछा है कि the power factor of circuit is equal to, जो हमारा पावर फैक्टर होता है वो उसका फॉर्मूला पूछा है इसने, फॉर्मूला भी नहीं पूछा इसने, सिर्फ पूछा है कि सिंबल क्या है। तो हम उसे कॉस थीटा से रिप्रेजेंट करते हैं और cos theta is equal to होता है आर बाई जेड। यहाँ पे आर क्या है आपका रेजिस्टेंस और जेड है इम्पीडेंस। ओके, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि जो हमारा पावर फैक्टर है, power factor is represented by cos theta. अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी नाइन का कि when performing testing a energized electrical equipment rated at 480 volt AC, what type of gloves are required. अगर हम 440 वोल्ट एसी पे जो काम कर रहे हैं तो हमें जो है किस टाइप के ग्लोव्स की रिक्वायरमेंट होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका 29 का ये हो जाएगा आपका कि हमें लो वोल्टेज जो है ग्लोव्स की रिक्वायरमेंट होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ए। ओके, थर्टी में पूछा है कि All of the following are common PPE used to perform maintenance activities except जो है पीपीई जो है हम परफॉर्म करते हैं एक्टिविटी, वो किस चीज़ को छोड़ के करते हैं? तो जो हम हम पीपीई में क्या यूज़ नहीं करते हैं, उसमें हम वर्क परमिट को नहीं लेते। बाकी जो है हम जो भी सेफ्टी सेफ्टी रिक्वायरमेंट है, जैसे कि ear plug, gloves, safety glasses, safety shoes, helmet, ये सब हम इसमें पीपीई में यूज़ करते हैं। लेकिन वर्क परमिट जो है वो एक अलग ही दायरा है कार्य करने का। ओके, <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर क्या था? इसका राइट आंसर था डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the relay contact show in the figure are, जो रिले ये नीचे दे रखा है ये क्या है, इसमें ये पूछा है किस प्रकार का इसमें यूज़ किया गया है, किस प्रकार का रिले। तो ये यूज़ किया गया है आपका, इसमें जो है सिंगल पोल है, क्योंकि यहाँ पे देखिए एक ही सिंगल पोल है यहाँ पे, और यहाँ पे थ्रोन भी एक ही है। अगर यहाँ पे दो लाइनें होती तो डबल थ्रोन हो जाता, लेकिन सिंगल पोल सिंगल थ्रोन है, थ्रो है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा थर्टी फर्स्ट का, ये हो जाएगा आपका बी। आगे एक डायग्राम दे रखा है और उसमें पूछा है कि in the power supply so the waveform of output across R L is. यहाँ पे एक ब्रिज रेक्टिफायर दे रखा है और पूछ रहा है कि ब्रिज रेक्टिफायर का आउटपुट क्या होगा। यहाँ पे एक फिल्टर लगा रखा है कैपेसिटर और रेजिस्टेंस लगा के। तो हमें पता है कि जो उसकी ब्रिज रेक्टिफायर की वेव फॉर्म होती है वो कुछ इस प्रकार आती है, लेकिन फिल्टर लगाने से ये और फिल्टर होकर बिल्कुल डीसी में कन्वर्ट हो जाएगा, ऐसे बन जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि ये कुछ ऐसे, मतलब ये डीसी की तरह बिहेव करेगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा थर्टी टू का ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें पूछा है कि what are the characteristics of coaxial cable. जो हमारा कोएक्सियल केबल होता है उसका कैरेक्टरिस्टिक्स में पूछा है थर्टी थ्री में। तो इसमें पूछा है कि it has twisted pair with the shield, तो ये इसका गलत है। इसमें जो है ट्विस्टेड, यहाँ पे एक, एक सेकंड ये दिखाई नहीं दे रहा। इसमें पूछा है कि इसमें ट्विस्टेड पेयर होते हैं, तो नहीं, ये गलत है। नेक्स्ट पूछा है प्रॉपर्टी में कि it has a centre conductor covered with an insulator then braided और solid outer conductor and then insulation. ये इसका राइट आंसर है, क्योंकि जो इसमें जो सेंटर है, कंडक्टर का सेंटर जो है ये कवर्ड होता है इंसुलेटर से, और उसके ऊपर जो है ब्रेडेड या सॉलिड आउटर कंडक्टर यहाँ पे लगा देते हैं इंसुलेशन, ताकि ये रिजिड रहे, इसको बहुत ज़्यादा ये मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका थर्टी थ्री का बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फोर में पूछा है इसने कि the type of spring used in this solenoid, इस ये जो सोलेनॉइड है इसमें किस प्रकार की स्प्रिंग यूज़ की गई है। तो इसमें जो है यहाँ पे कंप्रेसिव, यहाँ से ऊपर से कंप्रेस हो रहा है तो इसमें कंप्रेशन स्प्रिंग यूज़ किया गया है। नेक्स्ट है थर्टी फाइव, इसमें पूछा है कि what does LED stand for, LED किसके लिए यूज़ होता है। तो एलईडी जो है हमारा वो यूज़ हम करते हैं लाइट इमिटिंग डायोड के लिए, ये इसका फुल फॉर्म एलईडी का। और ये जो है फॉरवर्ड बायस में कनेक्ट होता है। और एलईडी की बात करें तो एलईडी जो है अगर हम इसमें करंट प्रोवाइड करें तो ये जो है ग्लो कर जाता है, प्रकाश विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तित करता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा थर्टी फाइव का सी। नेक्स्ट है कि name the three leads of a common transistor. जो हमारे ट्रांजिस्टर होता है इसमें ये मान लीजिए एन पी एन है, एन पी एन है तो इसके इस वाले टर्मिनल को एमिटर बोलते हैं, इसे बेस बोलते हैं, इसे कलेक्टर बोलते हैं। तो इसमें तीन टर्मिनल होते हैं ट्रांजिस्टर में। और जंक्शन की बात करें तो दो जंक्शन होता है, इस वाले को बोलते हैं हम जे ई जे बी सी बोलते हैं। जे बी सी मतलब emitter, sorry J B E बोलते हैं, इमीटर बेस जंक्शन, और इसको बोलते हैं जे सी बी यानी कि कलेक्टर बेस जंक्शन। तो इसमें दो जंक्शन हो गए, तीन टर्मिनल हो गए, और तीनों टर्मिनल के नाम होते हैं इमीटर बेस जंक्शन। तो थर्टी सिक्स का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका डी, यानी कि कलेक्टर होता है, बेस होता है और इमीटर होता है। नेक्स्ट में पूछा है connecting the connecting a lead from a negative to the positive of battery will produce, यानी कि अगर बैटरी के जो है नेगेटिव से पॉजिटिव लीड को जोड़ दें तो क्या होगा। तो अगर हम प्लस और माइनस को एक साथ जोड़ दें तो उसमें शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी। अगला क्वेश्चन है, इसमें पूछा है कि if two resistors are placed in series is final resistance, अगर हम जो है दो रजिस्टर को सीरीज में जोड़ दें तो रेजिस्टेंस क्या होता है, बढ़ जाता है, और अगर पैरेलल में कनेक्ट करेंगे तो रेजिस्टेंस कम हो जाता है। इसीलिए हम घरों की वायरिंग किसमें करते हैं, सीरीज़ के पैरेलल कनेक्शन में करते हैं। तो थर्टी एट का राइट आंसर क्या हो जाएगा कि सीरीज़ में जो है हमारे रेजिस्टेंस को जोड़ने पर वो उसकी रिजल्टेंट वैल्यू बढ़ जाती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा थर्टी फाइव, थर्टी एट का ए। थर्टी नाइन ने पूछा है कि which, which is not a common value of resistance, इनमें से कौन सी रेजिस्टेंस की वैल्यू नहीं है। तो देखिए ये जो है फोर के फोर की जो वैल्यू है वो रेजिस्टेंस की कॉमन वैल्यू नहीं होती है। तो थर्टी नाइन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the value of capacitance is connected in parallel with the large value, the combined capacitance will be, यानी कि जो है छोटे-छोटे जो है कई रेजिस्टेंस को पैरेलल में कनेक्ट कर दिया गया है तो इसकी वैल्यू क्या होगी। तो ये सेम क्वेश्चन है, जो रेजिस्टेंस जो है उसकी सीरीज़ में वैल्यू क्या होती है, जुड़ जाती है, ऐसे ही कैपेसिटेंस की पैरेलल में वैल्यू सारी जुड़ जाती हैं, तो ये इसका कैपेसिटेंस क्या होगा, बढ़ जाएगा। तो 40 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये होगा कि हायर हो जाएगी, यानी कि बढ़ जाएगी, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा इसमें। So okay guys, that's for today. Video बहुत, वीडियो जो है बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। So we will discuss more in the next video. Thanks for watching.